नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करना चाहूँगा आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है government jobs updates facts and analysis. तो गाइस आज का जो अपडेट मैं आपके सामने लेकर आया हूँ आपकी स्क्रीन के ऊपर आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन जिसकी 303 वैकेंसीज निकली थी 2017 से, जिसका अभी तक एग्जामिनेशन डेट अभी तक नहीं आई है। ADMIT CARD के बारे में अपडेट दोस्तों आज आई है, इसलिए दोस्तों मैंने वीडियो बनाई। ओके, तो आज का जो अपडेट देने वाला हूँ वो कांस्टेबल ट्रेड्समैन के ADMIT CARD के बारे में होने वाला है, उसके एग्जाम डेट के बारे में होने वाला है और पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको मिलेगी वीडियो के एंड तक, ठीक है। तो प्लीज़ वेट, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आई होप आपको पूरी के पूरी आपकी सेटिस्फेक्शन हो जाएगी वीडियो से दोस्तों। तो गाइस सबसे पहले मैं बता दूं, ये भर्ती 2017 से चल रही है। फिलहाल अभी तक इसका जो अपडेट मुझे आज मिला है दोस्तों, उसके ऊपर मैं आपको वीडियो आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। तो गाइस जो अपडेट जो मुझे मिला है कांस्टेबल ट्रेड्समैन की भर्ती परीक्षा के बारे में, इसकी परीक्षा दोस्तों आपके अगस्त के एंड मंथ में हो जाएगी। ओके, अगस्त के एंड मंथ में नहीं तो सितंबर के फर्स्ट या सेकंड वीक में, मतलब कि अगस्त से सितंबर के बीच में इसकी भर्ती परीक्षा हो जाएगी दोस्तों। ओके, हमारे सोर्सेज से इंफॉर्मेशन हमें पता चली है कि अगस्त टू सितंबर के बीच में इसका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा ऑल ओवर द इंडिया। 28 एग्जामिनेशन सेंटर होगा जो कि आपका पूरा भारतवर्ष में एग्जामिनेशन सेंटर रखे गए हैं, 28 सेंटर। और ये भी हो सकता है कि जिस स्टेट से आपने अप्लाई किया, आप जिस स्टेट के रहने वाले हो, आप ही की स्टेट में एग्जाम सेंटर आपको अवेलेबल हो जाए, या फिर आपको अदर स्टेट भी जाना पड़ सकता है। जैसे कांस्टेबल टेलीकॉम में दोस्तों क्या हुआ कि जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हो उसी स्टेट में आपका एग्जामिनेशन हो गया था, बस डिस्ट्रिक्ट वगैरह चेंज हुए थे। जैसे कि अगर मानिए कि मैं हिमाचल प्रदेश हूँ, हिमाचल प्रदेश से का रहने वाला हूँ, मेरा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा है, तो मेरा जो एग्जाम हुआ था वो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में हुआ था। तो डिस्ट्रिक्ट चेंज हुआ था लेकिन स्टेट वही थी। अगर इस तरह का भी स्थिति बनती है तो अच्छी बात है, ठीक है। और अगर अदर स्टेट जाना पड़ता है थोड़ी दिक्कत अब हो सकती है, ट्रांसपोर्ट की दिक्कत हो सकती है, लेकिन होपफुली दोस्तों दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो ADMIT CARD के बारे में अपडेट हमें यह मिला है कि इसका जो एग्जामिनेशन है दोस्तों आपका अगस्त के लास्ट वीक में या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक में आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा लिया जाएगा ऑल ओवर द इंडिया 28 एग्जामिनेशन सेंटर्स में, 28 एग्जामिनेशन सेंटर्स में रखा गया। अब आपके सवाल, आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि जो पहले मार्च महीने में इसका ADMIT CARD रिलीज किया था आईटीबीपी ने, क्या उसी सेंटर में एग्जामिनेशन हो सकता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, उन सेंटर में एग्जामिनेशन होने के चांसेस बहुत कम है, 20% चांसेस है। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूँ अभी सीआईएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन की परीक्षा भी होनी है, ओके, और अभी और अन्य परीक्षाएँ भी होनी है, काफ़ी सारी परीक्षाएँ होनी है। ड्यू टू कोरोना वायरस काफ़ी परीक्षाएँ टल चुकी थी, उनका एग्जामिनेशन सेंटर भी दोस्तों, एग्जाम सेंटर भी उनका फाइनलाइज हो गया था, खरीद लिए थे एग्जामिनेशन सेंटर भी, यानी कि एग्जाम देने के लिए। तो उस कारण दोस्तों क्या होगा कांस्टेबल ट्रेड्समैन की अभी जो परीक्षा है जो होनी है, उसके लिए दोबारा से रीशेड्यूल किया जाएगा आपका एग्जामिनेशन सेंटर्स को। एक टीम एक टीम जाती है वहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर में टीम जाती है आईटीबीपी की, चेक करती है कि वहाँ पे सारे सिस्टम अवेलेबल हैं कि नहीं है। हो सकता है कि आपका जो पुराना एग्जामिनेशन सेंटर जो रखा गया था मार्च महीने में वहीं पे हो, या फिर ये भी हो सकता है कि चेंजेस आए। तो गाइज़ ये अपडेट है कि कांस्टेबल ट्रेड्समैन की भर्ती परीक्षा अगस्त के एंड वीक में नहीं तो सितंबर के फ़र्स्ट वीक या सेकंड वीक तक आपकी होपफुली कंडक्ट करवा दी जाएगी all over the India. Admit card की मैं बात करूँ तो अगस्त के मंथ तक, अगस्त के एंड वीक तक आ सकते हैं। दोस्तों मैं बताऊँ कि ADMIT CARD जो आपके आते हैं, ADMIT CARD जो रिटन एग्जामिनेशन के आपके ADMIT CARD आते हैं वो 10 से 15 दिन पहले आते हैं एग्जामिनेशन होने के, ठीक है। एग्जाम मानिए कि मान लीजिए कि एग्जामिनेशन आपका सात सितंबर को होता है, ठीक है, सेवन सितंबर को आपका एग्जामिनेशन होता है, तो आपका ADMIT CARD आएगा लगभग दोस्तों मान के चलिए लगभग पच्चीस पच्चीस अगस्त तक, ओके, पच्चीस अगस्त तक ADMIT CARD आएगा, आप मान के चलिए। मैं आपको बता रहा हूँ कि कम से कम भी दस से पंद्रह दिन लग जाते हैं, ओके। और ऐसा भी नहीं है कि एग्जामिनेशन, जैसे कि अगर मान लीजिए कि अगर आपका एग्जाम सात सितंबर को है तो आपका आप ADMIT CARD सिर्फ मतलब डाउनलोड कर सकते हो दस दिन पहले, ऐसा भी नहीं है। आप छः सितंबर को भी डाउनलोड कर सकते हो ADMIT CARD, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सात के बाद भी कर सकते हो दोस्तों। वो जो आपका ADMIT CARD का जो लिंक है वो आ, आ, आपका जो लिंक जो होता है वो एक्टिव ही रहता है। बट दोस्तों मेरा कहने का ये मतलब है कि 10 से 15 दिन पहले ADMIT CARD आएगा, सितंबर के पहले या दूसरे हफ्ते में आपकी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा ली जाएगा ऑल ओवर द इंडिया. तो ये अपडेट हमें मिला था हमारे सोर्सेज से दोस्तों, इसके साथ हमने आपको शेयर कर दिया। क्या एक्सपेक्टेड ये एक्सपेक्टेड डेट थी दोस्तों, कंफर्मेशन वगैरह जो होगा वो आईटीबीपी ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर लॉन्च कर देंगे, सूचना आपको मिल जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर दोस्तों। तो ये अपडेट था जो हमारे सोर्सेज से हमें मिला है ADMIT CARD के बारे में, एग्जाम डेट के बारे में। एग्जाम डेट दोस्तों आपकी अगस्त के एंड वीक या फिर सितंबर के सेकंड वीक तक आपका एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा। ADMIT CARD आपका 10 से 15 दिन पहले आ जाएगा ADMIT CARD एग्जाम होने से पहले। 303 पोस्ट है, ठीक है। और बात रही बैकलॉग की, तो बैकलॉग दोस्तों मैं आपको बता दूं बैकलॉग होती है, हमेशा बैकलॉग होती है। रिजर्व रिजर्व वैकेंसीज रखी जाती हैं, तो इसमें भी रिजर्व वैकेंसीज है दोस्तों। As per our sources, as per our information जो हमें गाइड मिली है उसके अकॉर्डिंग इसमें भी दोस्तों बैकलॉग रखी गई है। तो आपको दोस्तों मैंने क्लियर आउट कर दिया कि आपका admit card and exam date क्या रहने वाली है, पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मैंने बता दी दोस्तों। तो प्लीज़ अगर आप आपके मन में अभी फिर से कोई डाउट आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा से सुन लीजिए, ठीक है। और उसके बाद भी अगर रिवाइंड करने के बावजूद भी आपके माइंड में कोई प्रश्न, कोई आपका आपको जो डाउट आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन खुला है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, ओके। और इस वीडियो को हो सके तो अपने दोस्तों के साथ जो वेट कर रहे हैं, ईगरली वेट कर रहे हैं आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन में भर्ती होने के, तो उनके तक पहुंचाइए इस वीडियो को दोस्तों, ठीक है। इतना सा आप आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर कर देना और वीडियो को लाइक करें किए बिना ना जाए, लाइक करें या डिसलाइक करें गाइस, बट कुछ ना कुछ प्रतिक्रिया ज़रूर दें इस वीडियो के ऊपर, ओके। तो अच्छा लगा वीडियो को तो वीडियो को लाइक कर देना, और हमारे टेलीग्राम लिंक, हमारे Telegram Group से जुड़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। वहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक आपको अवेलेबल है, उस टेलीग्राम लिंक लिंक पे क्लिक करें और सीधा हमारे टेलीग्राम अकाउंट से ज्वाइन हो जाए दोस्तों। ओके, और अगर कोई बुक खरीदना चाहता है मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स की या फिर General Awareness की, General Awareness की बुक खरीदना चाहता है, वो जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं, चाहे अर्धसैनिक बलों के 2011 से 18 तक जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं, उनके क्वेश्चंस हमें, हमने उस बुक में आपको अवेलेबल करवा दिए हैं। 103 क्वेश्चन है उस बुक के अंदर। और ठीक है, तो उस बुक का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। वो एक पेड बुक है दोस्तों, पेडेड बुक है। उसके पास हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 95 स्टॉक अभी बचे हैं, उस बुक को आप खरीद सकते हैं। ओके, तो बहुत ही अच्छी बुक है दोस्तों, आप उस बुक को खरीद सकते हैं। और काफ़ी बच्चों के मन में ये भी डाउट आ रहा होगा सर कि पैरामिलिट्री फोर्सेस हो चाहे आर्म्ड फोर्सेस हो, ये तो अपना अपना क्वेश्चन पेपर तो देती नहीं है। तो दोस्तों कांस्टेबल टेलीकॉम में जो ट्रेडमैन का हुआ उसमें तो क्वेश्चन पेपर मिला ना, एनिमल ट्रांसपोर्ट में क्वेश्चन पेपर तो मिला ना। क्वेश्चन पेपर मिलता है और कभी-कभी नहीं भी मिलता है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हमें याद रहते हैं और जो हमने पढ़ रखे हों वो आ जाते हैं। तो उसके बिहाफ पे और काफ़ी रिसर्चेस के बिहाफ पे हमने वो आ, बुक बना रखी है दोस्तों। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आपको सिर्फ फोर्टी रुपीज़ चार्ज कर किया हमने, फोर्टी रुपीज़ की आप बुक वो खरीद सकते हैं दोस्तों। काफ़ी यूजफुल बुक रहने वाली है। अच्छा लगा वीडियो को तो वीडियो को लाइक कर देना। अपडेट था दोस्तों ये कांस्टेबल ट्रेड्समैन की भर्ती परीक्षा के बारे में। I hope so आपको अच्छे से कंफर्म, आपको अच्छे से आ, समझ आ गया होगा दोस्तों। कुछ समझ नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए दोस्तों। ओके, तो thank you for watching this video guys. जय हिंद एंड जय भारत गाइस।